हेलो दोस्तों, आज होली है, इसीलिए सबसे पहले मैं आपको होली की हार्दिक शुभकामनाएँ देता हूँ और ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि आपकी जिंदगी में हमेशा हर तरह के रंग भरे रहे और जिंदगी आपकी हमेशा खुशनुमा रहे। अब आते हैं आज के टॉपिक पर। आज का टॉपिक है ईदर और। बहुत ही आसान टॉपिक है दोस्तों, बहुत ही ज्यादा आसान। ईदर और की कोई भी आपकी कंफ्यूजन है, इस वीडियो को देखने के बाद हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। सबसे पहले बात जो है आपको याद रखनी है वो ये कि सबसे नजदीक का जो सब्जेक्ट होता है वर्ब उसके अनुसार आती है। वर्ब आती है सबसे नजदीक के सब्जेक्ट के अनुसार। और दूसरी बात, ईदर का इस्तेमाल चार तरह से किया जाता है दोस्तों। सबसे पहला तरीका है या तो यह या वह। यह वह के स्थान पर किसी वस्तु या व्यक्ति का नाम आएगा। एग्जाम्पल से समझिए दोस्तों। Either you or somebody else steals money, या तो तुम या कोई और पैसे चुराता है। दोस्तों, somebody else verb के सबसे नजदीक का सब्जेक्ट है, इसलिए वर्ब भी उसी के अनुसार आई है, स्टील्स आया है। Either she or her parents are going to the market today, या तो वह या उसके माता-पिता आज मार्केट जाने वाले हैं। सबसे नजदीक का जो सब्जेक्ट है वो है हर पेरेंट्स। जो पेरेंट्स वर्ड है वो प्लूरल है, इसलिए वर्ब are plural ही आई है। He will meet me either on Saturday or Sunday, वह मुझसे या तो शनिवार को या रविवार के दिन मिलेगा। You will be allowed to give a speech either in English or in Hindi, तुम्हें या तो इंग्लिश में या हिंदी में भाषण देने की अनुमति दी जाएगी। दोस्तों, ईदर के बाद ही प्रेपोजिशन का यूज होता है, इसलिए ईदर इन इंग्लिश आया है। We will resume classes either from tomorrow or the next day, हम कल से या अगले सोमवार से कक्षाएँ फिर से शुरू करेंगे। ईदर के बाद देखिए दोस्तों फ्रॉम आया है, जैसा कि इससे पहले वाले सेंटेंस में था कि ईदर के बाद ही प्रेपोजिशन आएगी। She should be either in the laboratory or in the library, उसे प्रयोगशाला में या पुस्तकालय में होना चाहिए। ईदर के बाद यहां पर भी दोस्तों प्रेपोजिशन आई है इन। अब है ईदर का दूसरा इस्तेमाल। दूसरे इस्तेमाल में ईदर का मीनिंग हो जाता है दोनों। एग्जाम्पल देखिए दोस्तों, There, there are many trees on either side of this way.
इस रास्ते के दोनों तरफ़ कई पेड़ हैं। Boats are available on either bank of the river. Bank का दोस्तों एक मीनिंग होता है नदी का किनारा। नदी के दोनों किनारों पर नाव उपलब्ध हैं। He can write with his either hand. वह अपने दोनों हाथों से लिख सकता है। दोस्तों गौर करिए, ईदर साइड हमने लिखा है, ईदर साइड्स नहीं। ईदर बैंक लिखा है हमने, ईदर बैंक्स नहीं। ईदर हैंड लिखा, ईदर हैंड्स नहीं। हालाँकि ईदर का यहाँ मीनिंग है दोनों, तो जब ईदर का मीनिंग दोनों हो तो उसके बाद जो नाउन आता है वो सिंगुलर आता है। और तीसरा मीनिंग है ईदर का भी, और इसका इस्तेमाल हम अक्सर नेगेटिव सेंटेंसेस में करते हैं। नेगेटिव सेंटेंसेस की लास्ट में जब ईदर आ जाता है तो वहाँ ईदर का मीनिंग हो जाता है भी। एग्जाम्पल्स देखिए दोस्तों। This medicine is very effective and it has no side effects either. ये दवाई बहुत असरदार है और इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है। He doesn't exercise, he doesn't eat home cooked food either. वह कसरत नहीं करता है, वह घर का बना खाना भी नहीं खाता है। She doesn't believe in ghost, I don't believe in ghost either. उसे भूतों में विश्वास नहीं है, मैं भी भूतों में विश्वास नहीं करता हूँ। It's not hot, it's not cold either. यह गर्म नहीं है, यह ठंडा भी नहीं है। She doesn't go to the village, she doesn't let her husband go to the village either. वह गाँव नहीं जाती है, वह अपने पति को भी गाँव नहीं जाने देती है। अब आ गया दोस्तों ईदर का चौथा इस्तेमाल। कोई भी या कोई भी एक के मतलब में हम ईदर का यूज करते हैं। उदाहरण देखिए दोस्तों, you can choose either dress. तुम कोई भी एक ड्रेस चुन सकते हो या तुम कोई भी ड्रेस चुन सकते हो। पर दोस्तों ईदर का जो इस्तेमाल है, भले ही यहाँ पे हम कोई भी बोल रहे हैं, लेकिन ऐसा हम तभी बोलते हैं जब दो चॉइस हो, दो से ज्यादा नहीं। जब दो चॉइसेस होती हैं उसमें से एक चुनने की बात होगी, तब कोई भी की सेंस में हम ईदर का यूज करेंगे और ईदर के बाद जो वर्ड आएगा या नाउन आएगा वो सिंगुलर होगा। इसलिए यहाँ ईदर ड्रेस है, ईदर ड्रेसेस नहीं। Take either drug, it will assuage your pain. कोई भी दवाई लो, यह तुम्हारे दर्द को कम कर देगी। यहाँ पर भी दोस्तों दो दवाइयों की चॉइस है।
इसलिए हमने ईदर ड्रग बोला है। Go either way you will reach the highway. किसी भी रास्ते जाओ या कोई भी रास्ते से जाओ, तुम हाईवे पर पहुँच जाओगे। यहाँ पर भी दोस्तों दो रास्ते थे, एक चॉइस की बात हमें करनी थी, इसलिए ईदर वे आया है। और देखिए दोस्तों, ईदर के बाद जो नाउन है, either dress, either drug, either way, ये सिंगुलर यूज होगा। That's it friends, I hope you have understood very well how to use either. I am sure अब कोई कंफ्यूजन रह नहीं गई है ईदर और और के इस्तेमाल में। अगर फिर भी कोई कंफ्यूजन हो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, आपकी कंफ्यूजन को दूर कर दिया जाएगा। पर I am sure कि अब कोई कंफ्यूजन रह नहीं गई है। Thank you friends for watching this video. Bye friends.